क्या भला ये क्या बात हुई शौर्य भाई, आप माँ के जन्मदिन में शामिल नहीं होंगे तो घर में रौनक कैसे आएगी? आपके बॉस को मेरा श्राप ही लगेगा। अरे दो दिन के लिए भी वो लोग आपको छुट्टी नहीं दे सकते क्या? अब क्या कर सकते हैं शगुन, काम तो काम ही होता है ना। आदमी अक्सर काम और रिश्तों के बीच में पिस जाता है। I am sorry बच्चे, लेकिन मैं नहीं आ पाऊंगा। पर तू याद से माँ को वो सारे गिफ्ट दे देना, ठीक है ना? ठीक है भैया। इतना कहकर शगुन फोन कॉल कट कर देती है। <laughs> मज़ा तो तब आएगा जब माँ के जन्मदिन पर वो सब मुझे अचानक से वहाँ पर मौजूद देखेंगे। अच्छा उल्लू बनाया मैंने शगुन को, अब सरप्राइज देने में उतना ही मजा आएगा। जॉब के कारण शौर्य दूसरे शहर में रहता है, इसीलिए उसे अपने परिवार से अलग रहना पड़ता है। लेकिन वो अपनी माँ मनोरमा के जन्मदिन के लिए एक हफ्ते की छुट्टी लेता है और अचानक से वो सबको वहां पहुंचकर सरप्राइज देता है। शौर्य बेटा, तू यहाँ पर? मेरा बच्चा, हैप्पी बर्थडे माँ। Thank you बेटा। चीटर भैया, आपने मुझे कहा कि आपको छुट्टी ही नहीं मिली, तो फिर आप यहाँ पर कैसे आ गए? अरे पगली, तेरे पेट में कोई बात पचती है क्या? अरे अगर वो तुझे सब पहले ही बता देता तो तू हर जगह ढिंडोरा पीट देती, इसीलिए उसने ऐसा किया। और बेटा, तुझे इतने दिनों बाद देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। देख बेटा, अब जब तू इतने दिनों बाद आया है तो मैं तुझे जल्दी नहीं जाने दूंगी। Don't worry माँ, पूरे एक हफ्ते की छुट्टी लेकर आया हूँ मैं। और आज आपके जन्मदिन के मौके पर मैं आप सबको आपका फेवरेट खाना खिलाऊंगा। आपका बर्थडे तो हम एकदम धूमधाम से मनाएंगे। शौर्य अपने परिवार से बहुत प्यार करता है और वो अपनी माँ का जन्मदिन बहुत अच्छे से मनाता है। फिर अगले दिन मनोरमा पंडित जी को बुलाती है। अरे माँ, अगर मैं यहाँ पर आपके लिए आया हूँ तो आपको भी मेरे साथ वक्त बिताना चाहिए ना, तो उसकी जगह पर आप ये क्या लेकर बैठ गई हो? देख बेटा, अब तेरी शादी की उम्र हो चली है और तू तो वहां पर चौबीसों घंटे काम में ही उलझा रहता है, इसीलिए मुझे अभी पंडित जी को बुलाना पड़ा। पिछली बार भी मैंने तुझे कितनी तस्वीरें भेजी थी, लेकिन तूने एक भी लड़की नहीं चुनी। लेकिन इस बार ऐसा नहीं चलेगा बेटा। अब बता, इसमें से कौन सी लड़की पसंद है तुझे?
अरे माँ, आपको मेरे लिए जो भी लड़की पसंद आए आप उसी को तय कीजिए, मैं आपकी पसंद पर कभी ऐतराज नहीं करूंगा। चलो अच्छी बात है। ये देखिए पंडित जी, मैंने ये लड़की चुनी है। दिखने में भी ये बहुत सुंदर है और तो और इसके चेहरे से ही पता चल रहा है कि इसका स्वभाव भी कितना अच्छा होगा। अरे नहीं मनोरमा जी, ये लड़की तो मांगलिक नहीं है। आपके बेटे को मंगल है और इसके चलते इसकी शादी भी एक मांगलिक लड़की से ही होनी चाहिए। अगर साधारण कुंडली वाली लड़की से शादी हो गई तो आगे जाकर इसे खतरा हो सकता है, इसीलिए मांगलिक लड़के को एक मांगलिक लड़की ही करनी चाहिए। हे भगवान, लेकिन पंडित जी अगर ऐसी ही बात है तो आप मुझे ऐसी लड़कियों की तस्वीरें क्यों दिखा रहे हो? कोई मांगलिक लड़की बताओ ना, जो अच्छे घराने की हो और गुणवान हो। फिर पंडित जी उन्हें कई सारी मांगलिक लड़कियों की तस्वीरें दिखाते हैं और उन सब में बड़ी मुश्किल से मनोरमा को एक लड़की पसंद आती है। उसका नाम पाखी होता है। पाखी अपनी माँ बबीता के साथ रहती है। बबीता और पाखी दोनों का एक छोटा सा कैफे होता है। फिर लड़के वाले पाखी को मिलने जाते हैं। तो इसका मतलब आप और पाखी अकेले ही रहते हैं? आपका कोई अपना नहीं है क्या? जी है ना, लेकिन वो यहाँ पर नहीं रहते, बनारस में रहते हैं। अच्छा अच्छा, ऐसी बात है क्या? तभी पाखी वहां पर कॉफी लेकर आती है। ये लीजिए, आप सबके लिए कोल्ड कॉफी बनाई है मैंने। अरे वाह पाखी बिटिया, कॉफी तो बड़ी ही कमाल की बनी है। सच में तुम तो बड़ी गुणवान हो। हाँ बबीता जी, कामकाजी होने के बाद भी पाखी को घर के काम अच्छे से आते हैं और ये सब आपकी ही अच्छी परवरिश का नतीजा है। धन्यवाद मनोरमा जी। तो बताओ शौर्य बेटा, कैसी लगी तुम्हें पाखी? हम्म, बहुत अच्छी पापा। <laughs> हमारा लड़का तो शर्मा गया। <laughs> पाखी बेटा, तुम्हारी तरफ से क्या है? देखो बेटा, जो भी तुम्हारे दिल में है सब बताओ, तुम पर कोई जबरदस्ती नहीं है। अरे नहीं माँ, मुझे भी शौर्य बहुत अच्छा लगा और मुझे इस शादी से कोई एतराज नहीं है। बहुत खूब बेटा, लेकिन मेरी एक कंडीशन है। शादी होने के बाद मैं शौर्य के साथ ही रहूंगी, ना कि उसके परिवार के साथ। क्या?
हाँ शौर्य, देखो मुझे गलत मत समझना, यहाँ पर मेरी माँ अकेली रहती है और हम दोनों को कैफे भी देखना पड़ता है और तुम भी यहीं पर रहते हो, तो मैं वहाँ पर तुम्हारी फैमिली के साथ रहने लगी तो यहाँ कैफे का क्या होगा? मेरी माँ अकेली नहीं संभाल पाएगी। देखो मुझे तुम्हारी फैमिली से कोई दिक्कत नहीं है, मैं उनसे भी उतना ही प्यार करूंगी जितना प्यार मैं मेरी माँ से करती हूँ, लेकिन शादी के बाद मैं तो सिर्फ तुम्हारे साथ ही रहना चाहूंगी। अरे नहीं पाखी, ऐसे थोड़ी ना चलता है। शौर्य बेटा, पाखी ने जो भी कहा बिल्कुल सही कहा। अरे तू तो बस छुट्टियों पर घर आता है और अगर शादी के बाद पाखी हमारे साथ रहेगी तो उस शादी का क्या फायदा होगा और उस रिश्ते का भी क्या फायदा जब मियाँ बीवी ही साथ ना रहे। इसीलिए जब तुम दोनों को समय मिलेगा तब तुम हमसे मिलने आ जाना। ठीक है माँ, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होगी ना तो पाखी आपके पास फौरन चली आएगी। क्यों पाखी, है ना? हाँ शौर्य, तुम उस बात की चिंता मत करो, मैं तुम्हारी फैमिली को अच्छे से संभालूंगी। दोनों का रिश्ता पक्का हो जाता है और अब वो दोनों अक्सर मिलने लगते हैं। फिर एक रोज वो दोनों एक मंदिर चले जाते हैं जहाँ पर पाखी सभी गरीबों को प्रसाद बांटने लगती है और उनके साथ बहुत अच्छे से पेश आती है। पाखी का दिल तो सच में बहुत बड़ा है, वरना आजकल की लड़कियां कहाँ ऐसा करती है। जो लड़की बाहर के लोगों के साथ इतने अच्छे से पेश आती है वो लड़की मेरा और मेरे परिवार का कितना अच्छे से ख्याल रखेगी। पागल ही था मैं जो शादी करने से कतरा रहा था, लेकिन पाखी से मिलने के बाद मुझे शादी का मतलब समझ आ रहा है। शौर्य, अरे तुम वहां पर क्यों खड़े हो, इधर आओ ना। हाँ पाखी, आता हूँ। जैसे जैसे शादी का दिन नजदीक आता है वैसे वैसे शौर्य और पाखी में नजदीकियां बढ़ने लगती है और वो दोनों अब हर रोज एक दूसरे से बात करने लगते हैं। अरे शौर्य, तुम्हारा ऑफ डे कब है? मनोरमा आंटी मुझसे कह रही थी कि जब तुम्हारा ऑफ डे होगा तभी हमें शादी की शॉपिंग करनी है। लेकिन पाखी, उसके लिए तुम्हें मेरी क्या जरूरत है? अरे तुम तो अपने माँ के साथ भी जा सकती हो ना, और तुम्हें जो पसंद आता है वो खरीद लो। नहीं शौर्य, मैं तुम्हारे साथ ही शॉपिंग करना चाहती हूँ, वो भी जिस शहर में तुम काम करते हो। और तुम्हारे इधर तो बहुत अच्छे अच्छे मार्केट है जहाँ पर शादी ब्याह के कपड़े बहुत अच्छे मिलते हैं। अच्छा ठीक है बाबा, अगर तुम्हारी यही इच्छा है तो यही सही। फिर पाखी, बबीता और शौर्य तीनों मिलकर शादी की शॉपिंग करने चले जाते हैं। ये देखो शौर्य, ये वाला लाल जोड़ा कितना सुंदर है। क्यों माँ, आपको कैसा लगा? हाँ पाखी, तुम पर ये लाल जोड़ा बहुत अच्छा दिखेगा। हाँ पाखी, बबीता आंटी ने बिल्कुल सही कहा। अच्छा ठीक है, लेकिन शौर्य, तुम्हारी शेरवानी का दुपट्टा भी लाल कलर का ही रखना, जिसमें सुनहरे रंग का वर्क हो। उन्हें पहनकर हम दोनों कितने खूबसूरत लगेंगे। सोच सोच कर तो मेरे पेट में ही गुदगुदी हो रही है। <laughs> लेकिन पाखी, मैं लाल कलर के कपड़े बिल्कुल नहीं पहनूंगा। मेरी शेरवानी तो पेस्टल कलर की ही होगी। अरे आजकल तो वही ट्रेंड चल रहा है और पेस्टल कलर काफी रॉयल भी लगते हैं। अरे तुम क्या पागल वागल हो गए हो क्या? ट्रेंड के चक्कर में कुछ भी उटपटांग मत पहनो। हमारी शादी है, कोई एरा गेरा फंक्शन नहीं है, और शादी का रंग तो लाल ही होता है, इसीलिए हम दोनों लाल कपड़े ही पहनेंगे और एक साथ ट्विन करेंगे। लेकिन पाखी, देखो शौर्य, मैंने कह दिया सो कह दिया, वरना मैं मनोरमा आंटी से तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। अच्छा बाबा ठीक है, जैसा तुम कहो। पाखी का लहंगा फाइनल करने के बाद वो लोग अब शौर्य की शेरवानी फाइनल करने जाते हैं। तभी वहां पर भी पाखी अपनी ही चलाती है और वो शौर्य को उसकी पसंद की डिजाइन चुनने का मौका भी नहीं देती। ये देखो पाखी, ये वाली डिजाइन और भी ज्यादा सुंदर है। अरे नहीं बाबा, इसमें तो तुम एकदम पागल ही दिखोगे। मुझे ये वाली डिजाइन बिल्कुल पसंद नहीं आई। और ये क्या, ये तुमने कैसी मोजड़ी पसंद की है? ये भी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। खैर, इसे भी मुझे ही पसंद करना होगा। फैशन के मामले में तुम्हारी टेस्ट तो बहुत ही खराब है, लेकिन अच्छा हुआ जो मैं आ गई, वरना पता नहीं तुम क्या खरीद लेते। शौर्य को पाखी की ये बातें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो बेचारा चुप रहता है। शॉपिंग करते करते उन्हें बहुत देर होती है और शौर्य को बहुत भूख लगती है, इसीलिए वो बबीता और पाखी से बार बार कहता है, अरे पाखी, खरीदारी करते करते हमें बहुत देर हो गई है, तो क्यों ना हम पास के रेस्टोरेंट में कुछ खा ले। बहुत भूख लगी है मुझे। क्यों बबीता आंटी, आपको भूख नहीं लगी क्या? आ, इतनी नहीं लगी शौर्य बेटा। अरे माँ, सच कहिए ना कि हमारा पेट तो शॉपिंग करके ही भर चुका है। <laughs> बस उस दुकान में जाएंगे, फिर उसके बाद खा लेंगे शौर्य। चलो अब ये बैग्स पकड़ो, बस और थोड़ी देर। अच्छा बाबा ठीक है। ऐसे ही शौर्य को रुका रुका कर उनका पूरा दिन बीत जाता है और बेचारा शौर्य अब सीधे घर जाकर रात में ही खाना खाता है। तभी उसे पाखी का कॉल आता है। हाय शौर्य, हो गया तुम्हारा खाना? कितना मजा आया ना आज शॉपिंग करके। चलो अच्छा है, अब आधा टेंशन तो कम हुआ, लेकिन अभी भी ढेरों काम पड़े हैं। कल वापस हम शॉपिंग पे जाएंगे तो कल भी और मजा आएगा। अरे क्या खाक मजा आएगा, तुम्हारे कारण मैं पूरा दिन भूखा रहा। ना जाने कितनी बार मैंने तुमसे कहा कि हम खाना खा लेते हैं, मुझे बहुत भूख लगी है, पर तुम्हें तो बस शॉपिंग की ही पड़ी थी, मेरी तो तुम्हें कोई परवाह ही नहीं थी। अरे ये तुम क्या बेतुकी बातें कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है शौर्य, मुझे तुम्हारी परवाह है बाबा। अरे तुम तो मेरे होने वाले पति हो ना, तो तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? परवाह सिर्फ कहकर नहीं की जाती, करके दिखाई जाती है। अरे इतना ही नहीं, तुमने तो मुझे मेरी पसंद का कुछ लेने तक नहीं दिया। पेस्टल कलर की जगह पर लाल रंग रखा तो उसमें मैं मान गया, लेकिन जो लाल शेरवानी मुझे पसंद आई थी वो तुमने मुझे लेने तक नहीं दी, उसकी जगह पर दूसरी वाली खरीद ली। अरे ऐसा कौन करता है यार। शौर्य, तुम्हें नहीं लगता क्या कि आज तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो? मैंने जो कुछ भी किया है बिल्कुल सही किया है। अब तुम मेरे साथ शादी कर रहे हो तो मेरा होने वाला पति अच्छा दिखना चाहिए, इसीलिए मैंने ये सब किया। और तुम्हारी पसंद के कपड़े उतने अच्छे नहीं थे, वरना मुझे भी कोई शौक नहीं चढ़ा था जो तुम पर मैं इतनी जबरदस्ती करती। अरे लेकिन तुम तो बस अपना ही चला रही थी, सामने वाले की भी तो कभी सुन लेनी चाहिए ना। अब रखो फोन, पहले ही तुम्हारे कारण दिन भर मेरा सर दर्द हुआ है। ठीक है रखती हूँ, तुम्हें तो ठीक से बात करने की भी तमीज नहीं है शौर्य। पाखी गुस्से में फोन कॉल कट कर देती है और वो जाकर अपनी माँ को बताती है। अरे सही तो कह रहा था वो, जब जब वो खाने की बात कर रहा था तब तब तुम नई दुकान में घुसे जा रही थी, और वो अकेला थोड़ी ना जाता खाना खाने। हम दोनों के कारण वो बेचारा भी दिन भर भूखा रहा। सीरियसली माँ, अरे आपको भी उसी की पड़ी है। यहाँ उसने मुझे फोन पर कितना कुछ सुनाया, वो नहीं दिखा क्या आपको? अरे शादी के पहले ही उसके कितने नखरे हैं, होने वाली बीवी हूँ मैं उसकी, और उसे मेरी हर बात माननी चाहिए, तो फिर वो इतनी शिकायतें क्यों कर रहा है?
वही दूसरी तरफ शौर्य के घर वालों को पाखी और उसके बीच की हुई तूतू मेमे के बारे में पता चलता है। तभी मनोरमा शौर्य को मिलने आती है। अरे माँ, आप भी जानती हैं कि मैं ऐसा बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन उसने मुझे कल कितना परेशान किया, इसीलिए मैंने उसे सुना दिया। शादी अभी तक हुई भी नहीं है और वो तो मुझ पर अभी से कितना हक जमा रही है और मुझे अपने इशारों पर नचवा रही है, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल होने नहीं दूंगा। मैं तेरी बात समझ सकती हूँ बेटा, लेकिन इस तरह से तो झगड़े और बढ़ेंगे ना। अब शादी का मुहूर्त निकल चुका है, आधे से ज्यादा तैयारियां भी हो चुकी है और ऐसे में तुम दोनों क्यों लड़ रहे हो? झगड़े बढ़ाने की जगह उन्हें सुलझाने के बारे में सोचो। उतने में वहां पर पाखी आती है और उसे देखकर शौर्य और मनोरमा हैरान रह जाते हैं। अरे पाखी बेटा, तुम यहाँ पर? हाँ आंटी जी, और आप दोनों की मैंने सारी बातें सुन ली है। और शौर्य तुम, अरे तुम तो मुझसे एक दिन में ही परेशान हो गए। अरे ऐसा क्या गलत किया था मैंने? देखो पाखी। नहीं शौर्य, मुझे तुमसे अभी कुछ भी नहीं सुनना है। मैं यहाँ पर तुमसे कल की लड़ाई भूल कर अच्छे से बात करने आई थी, लेकिन यहाँ आकर मैंने तुम्हारी सारी कड़वी बातें सुनी और अब मेरा फैसला बदल चुका है। मैं तुमसे अब शादी नहीं करूंगी। अरे तुम क्या मुझसे रिश्ता तोड़ोगी? मैं ही इस रिश्ते को ठुकराता हूँ। जाओ। अरे तुम्हारे तो नखरे भी कितने ज्यादा है और उन्हें तो मैं वैसे भी नहीं झेल पाऊंगा। हे भगवान, अरे तुम दोनों क्या पागल हो गए हो क्या? कुछ ही दिनों में तुम दोनों की शादी होने वाली है और इतनी छोटी सी बात को लेकर तुम दोनों इतना झगड़ा क्यों कर रहे हो? माफ कीजिए मनोरमा आंटी, शादी होने वाली थी लेकिन अब नहीं होगी। इतना कहकर पाखी वहां से निकल जाती है। पाखी, अरे पाखी बेटा, रुक जाओ बेटा। उसे रोकने की कोई जरूरत नहीं है माँ, जाती है तो जाने दो। शादी के पहले ही उसने मेरा खून पीना शुरू कर दिया है और इस तरह का हेडेक नहीं पालना है मुझे। सही यही रहेगा कि हम दोनों कभी एक हो ही ना। अरे शौर्य बेटा, ये तू कैसी बातें कर रहा है? बौरा वोरा गया है क्या? तुम दोनों की शादी फिक्स हुई है और शादी कोई छोटी मोटी बात नहीं होती बेटा। अब वीक ऑफ के दिन पर शौर्य अपने घर चला जाता है और उसे उसके घर वाले साथ मिलकर समझाते हैं। वही बबीता भी पाखी को खूब समझाती है। देख बेटा, अब जब तुम शादी होने के बाद साथ रहोगे तभी एक दूसरे को अच्छे से समझ पाओगे। इस तरह रिश्ता मत तोड़ो। अरे अभी तो तुम एक दूसरे को जानते ही कितना हो। अरे जो रिश्ता कभी जुड़ा ही नहीं उसे कैसे तोड़ूं मैं माँ? मैं बस उस शौर्य से शादी नहीं करना चाहती, बाकी मुझे कुछ नहीं पता। अरे लेकिन बेटा, ऐसा कहकर कैसे चलेगा? अब इतना सारा पैसा लगा है तुम दोनों की शादी में, सभी मेहमानों को भी बताया है और थोड़े ही दिनों में तुम दोनों की शादी भी है। पर अगर एन मोमेंट पर शादी कैंसिल कर दी तो दोनों के परिवारों के समाज में क्या इज्जत रह जाएगी, और साथ ही तुम दोनों की भी। शौर्य बेटा, अरे तुम दोनों के बीच अभी इतनी बातचीत भी नहीं हुई है। जब एक दूसरे के साथ ठीक से चार बातें करोगे तभी तुम दोनों एक दूसरे को भली भांति समझ पाओगे। और इस तरह एक छोटी सी लड़ाई के चलते इतना बड़ा फैसला मत लो बेटा। हाँ भैया, अभी तो कार्ड भी छप चुके हैं और मैंने तो अपना लहंगा भी खरीद लिया है और आपके और भाभी के लिए तोहफा भी। और अब ऐसे लास्ट मिनट पर मेरे साथ साथ बाकी लोगों का दिल मत तोड़िए। अरे लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं सुनना मुझे। अपनी माँ के लिए तो कुछ भी कर सकता है, यही कहा था ना तूने, और अब अपनी ही माँ का दिल दुखा रहा है तू। अरे हम सब ने तेरे शादी के कितने अरमान सजाए थे और तू उन पर पानी फेर रहा है। देखो बेटा, तुम दोनों ने बस एक छोटी सी बात को बहुत खींचा है और वो कभी-कभी हो भी जाता है। और शादी के बाद भी कभी तुझसे गलती होगी तो कभी उससे, ये सब तो चलता ही रहता है बेटा। और हम सब तुझे और पाखी को शादी के जोड़े में देखने के लिए बेकरार है बेटा। सब कुछ भूल कर एक दूसरे के साथ आगे बढ़ो और एक नया जीवन शुरू करो। देख बेटी, शौर्य जैसा लड़का तुझे मुश्किल से मिलेगा। तुम दोनों मांगलिक हो, इसलिए तुम दोनों की शादी होना जरूरी है। तुम शादी के बाद देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन अब ऐन वक्त पर एक फालतू सी बहस के लिए गुस्से में आकर ऐसे शादी नहीं तोड़ते बेटी। ठीक है माँ, शायद आप सही कह रही हो। दोनों भी अपने परिवार वालों की बातें सुनकर अपने बीच में सब कुछ ठीक कर लेते हैं और फिर उनकी शादी धूमधाम से होती है। शादी के बाद पाखी और शौर्य साथ में रहने लगते हैं। वो दोनों अपने हनीमून पर जाते हैं और जैसे कि घर वालों ने कहा था, उन दोनों के बीच सब ठीक हो जाता है। वाह शौर्य, ये जगह कितनी सुंदर है। मेरी एक तस्वीर खींचो ना प्लीज, मुझे सोशल मीडिया पर पोस्ट करनी है और मेरी सारी फ्रेंड्स को भी जलाना है। <laughs> अरे पाखी, हम दोनों साथ में फोटोज खिंचवाते हैं ना, वो देखो वहां पर फोटोग्राफर भी है। अरे यार शौर्य, मैंने जितना कहा है उतना करो ना। पहले मेरी चालीस पचास तस्वीरें खींचो, उसके बाद ही हम दोनों साथ में तस्वीर खींचेंगे। चालीस पचास? हाँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम इतने अच्छे फोटोग्राफर नहीं हो, इसलिए तुम चालीस से पचास फोटोज मेरे खींच लेना, उनमें से चार पांच फोटोज तो अच्छी आ ही जाएगी। शौर्य पाखी की बहुत सारी फोटोज क्लिक करता है, लेकिन पाखी शौर्य के साथ फोटोज खिंचवाने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाती, जिस कारण शौर्य थोड़ा सा निराश हो जाता है। अब अगले दो से तीन महीनों तक उन दोनों की मैरिड लाइफ एकदम हैप्पी रहती है। फिर एक रोज जब पाखी की तबीयत हल्की सी खराब होती है, तभी शौर्य उसके लिए खाना बनाता है और वो उसे अपने हाथों से खिलाता है। हम्म, यमी, मजा ही आ गया शौर्य, क्या लाजवाब खाना बनाया है तुमने। तुम्हारे खाने के आगे तो फाइव स्टार रेस्टोरेंट का खाना भी फेल है। <laughs> हंसो मत, मैं सच कह रही हूँ, क्योंकि इतना अच्छा खाना तो मैं भी नहीं बना सकती। अरे पाखी, मुझे खाना बनाने में कोई कठिनाई नहीं लगती, क्योंकि तुम्हारे आने से पहले भी मैं खुद ही खाना बनाता था। क्या? मुझे लगा कि तुमने कोई टिफिन सर्विस लगाई होगी। नहीं पाखी, मैं भले ही माँ से दूर रहता हूँ, लेकिन मेरी उनके साथ फोन पर रोज बातें होती है और थोड़ा बहुत इंटरनेट से भी सीख लेता हूँ। बस इसी तरह बना बना कर सीख लिया है मैंने सब कुछ। That's great Shaurya, and thank you so much. मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम जैसा पति मिला। अरे मैं तुमसे भी ज्यादा खुशकिस्मत हूँ क्योंकि मुझे तुम जैसी पत्नी मिली। <laughs> सच में शौर्य, हम दोनों कितने बुद्धू थे जो उस छोटी सी लड़ाई के कारण हम दोनों अपनी शादी तोड़ने जा रहे थे। हाँ यार, सीरियसली। अब ऐसे ही एक सुबह, अरे पाखी, आज शाम को बाहर चले क्या? नई फिल्म आई है, बहुत मजा आएगा।
ओफो शौर्य, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा क्या? मैं फोन पर अपनी माँ से बात कर रही हूँ, कैफे से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिस्कशन चल रहा है। देखो, तुम्हें जो कहना है मुझे मैसेज ड्रॉप कर दो। अच्छा ठीक है। फिर शौर्य उदास होकर ऑफिस चला जाता है, लेकिन वो जब शाम को घर लौटता है तभी, अरे पाखी, तुम अभी तक तैयार क्यों नहीं हुई? मुझे लगा कि तुम तैयार होकर मेरा इंतजार कर रही होगी। तुमने मेरा मैसेज नहीं देखा क्या? हाँ शौर्य, देखा मैंने। तुम फिल्म देखने की बात कर रहे थे ना, लेकिन मैं तुम्हें रिप्लाई करना ही भूल गई। वो कैफे में थोड़ा पेंटिंग का काम करवाना है ना, उसी के चक्कर में पेंटर्स ढूंढ रही थी और मैं बाकी के कामों में लगी हुई थी। देखो पाखी, मैंने तुमसे ये कभी नहीं कहा कि तुम अपने कैफे के काम मत करो या फिर बाकी के कोई भी काम छोड़ दो, लेकिन मुझे भी तो वक्त दो ना। जब देखो तब अपने में ही मगन रहती हो। अरे तुम तो दिन रात अपनी माँ से ही बात करती रहती हो, लेकिन मेरी माँ से बात किए हुए कितने दिन हो गए, तुम उन्हें फोन क्यों नहीं करती? लेकिन शौर्य, मैं तुम्हारी माँ को फोन करके क्या बात करूँ? मेरी माँ से तो मैं किसी भी टॉपिक पर कितनी भी देर बात कर सकती हूँ, लेकिन तुम्हारे माँ से कैसे बात करूँ? ये तुम्हारी माँ तुम्हारी माँ क्या लगा रखा है पाखी, वो तुम्हारी भी कुछ लगती है। हाँ बाबा, I am sorry, मेरे कहने का मतलब वो नहीं था। देखो पाखी, तुम अब माँ की बहू बन चुकी हो, उन्हें भी तो तुमसे उम्मीद होगी ना कि उनकी बहू उन्हें कॉल करे और उनसे फोन पर ढेर सारी बातें करे। वो बोलकर नहीं दिखाएगी, लेकिन इस बात को तुम्हें भी समझना चाहिए। पर शौर्य, मैं उनसे कैसे? एक्सक्यूजेस मत दो पाखी, और कुछ भी मत बोलो। अरे जब बात ही नहीं करोगी तो बॉन्ड कैसे बनेगा? और तुम दोनों में बातचीत तो होनी ही चाहिए। और मैं ये नहीं कह रहा कि तुम उनके साथ रोज फोन पर बात करो, लेकिन कभी कभार हालचाल पूछने के लिए फोन कॉल तो कर ही सकती हो ना। मैं माँ जी को हर हफ्ते फोन करता हूँ, उनसे उनके हालचाल और कैफे के बारे में पूछता हूँ, हमेशा उनके टच में रहता हूँ। और अगर ये सारी बातें मैं समझ सकता हूँ तो तुम्हें क्या दिक्कत है? अगर तुम मुझसे प्यार करती हो तो मुझसे जुड़े लोगों को भी तुम्हें उतना ही प्यार करना चाहिए। माँ तो तुम्हें अपनी बेटी की तरह मानती है। अरे अगर वो इतनी ही बेटी की तरह मानती है तो फिर वो खुद लगाए ना मुझे कॉल। उनका तो अभी तक मुझे एक भी कॉल नहीं आया। हे भगवान! पाखी की बातें सुनकर शौर्य अब काफी ज्यादा इरिटेट होता है और उसे गुस्सा भी बहुत आता है।
लेकिन वो उसे कुछ भी नहीं कहता और चुपचाप अपने कमरे में चला जाता है। फिर एक रोज, अरे पाखी, थोड़े दिनों बाद मेरी छुट्टियां शुरू होगी, फेस्टिवल भी आ रहा है और इसी बहाने क्यों ना हम घर वालों के पास जाकर कुछ दिन उनके साथ रहे। हम सब फार्म हाउस पर भी जाएंगे, वहां पर मेरे कजिन की दो छोटी बेटियां भी आएंगी, उनके साथ मुझे वक्त बिताना बहुत अच्छा लगता है। बहुत क्यूट है वो दोनों, तुम देखना तुम्हें भी वो दोनों बहुत पसंद आएगी। I understand शौर्य, लेकिन बार बार वहां जाना सही नहीं लगता ना। अब पिछली बार तो मैंने तुम्हारी बात सुन ली थी, लेकिन अब फिर से। हम बार बार कहाँ जाते हैं पाखी? अरे शादी के पहले तो मैं महीने में दो से तीन बार जाता था, लेकिन अब तो उतना होता भी नहीं है और अब मौका भी है और दस्तूर भी, इसीलिए मैंने सोचा कि हमें घर पर जाना चाहिए, वही सही रहेगा। लेकिन छुट्टियों में बाहर जाने की क्या जरूरत है शौर्य, हम दोनों यहीं पर भी तो रह सकते हैं ना, और इसी बहाने साथ में थोड़ा वक्त भी बिता सकते हैं। ओफो पाखी, अरे इस घर में हम दोनों अकेले रहते हैं, चौबीसों घंटे साथ रहते हैं, साथ ही वक्त बिताते हैं, तो फिर अब और तुम्हें क्या चाहिए और कितना क्वालिटी टाइम चाहिए तुम्हें? नहीं शौर्य, हम दोनों इस घर में बस साथ रह रहे हैं, लेकिन तुम तो अपने काम में बिजी रहते हो और मैं भी अपने कैफे में बिजी रहती हूँ, और हम दोनों की लाइफ तो बस इनमें ही उलझी हुई है। इसीलिए काम को कुछ दिन भूल कर बस हम दोनों एक दूसरे के लिए टाइम निकालें, बस यही कह रही हूँ मैं। अरे बस करो यार, तुम तो बस हमेशा अपनी ही मनमानी करती हो और कुछ नहीं आता तुम्हें। शौर्य फिर से गुस्सा हो जाता है और थोड़े दिनों बाद शौर्य के घर वाले अचानक से उसके घर पर रहने चले आते हैं और उनको देखकर पाखी के चेहरे पर बारह बज जाते हैं। ये सब क्या है शौर्य? अरे ये लोग बिना बताए कैसे आ सकते हैं? एटलीस्ट इन्हें हमें फोन करके बताना चाहिए था। अरे लेकिन ये सारी फॉर्मेलिटीज वो लोग क्यों करेंगे? ये उनके बेटे का घर है और ये उनकी मर्जी है कि वो जब चाहे आए और जब चाहे चले जाए। देखो शौर्य, पहले की बात अलग थी, लेकिन अब यहाँ पर मैं भी रहती हूँ और मैं कोई फ्री की नहीं बैठी हूँ। अब तुम ही बताओ, सब कुछ मैं कैसे मैनेज करूंगी? ओ कम ऑन पाखी, इतना ओवर रिएक्ट मत करो। तुम्हें कौन सा सौ दो सौ लोगों का काम करना है? और रही बात तुम पर लोड पड़ने की, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। शगुन को घर के सारे काम आते हैं, वो तुम्हारा हाथ बटा देगी।
और माँ को भी खाली बैठने की आदत नहीं है, वो भी खाना बनाने में मदद कर देगी। मेरी फैमिली बहुत फ्रेंडली है पाखी, थोड़ा वक्त उनके साथ बिताओ, फिर तुम्हें समझ आएगा। अरे तुम्हें तो मेरी कुछ भी नहीं पड़ी, छोड़ो अब उन्हें वापस तो नहीं भेज सकती ना मैं, झेलो अब। इतना कहकर पाखी वहां से मुंह बनाते हुए चली जाती है और वो अपने ससुराल वालों के साथ ठीक से पेश भी नहीं आती। माँ जी पापा जी, मुझे ना आज अर्जेंटली बाहर गांव जाना है और उसके बाद कैफे में भी जाना है, वहां पर भी बहुत सारे काम पड़े हैं, इसलिए मैं आज घर का कोई काम नहीं कर पाऊंगी। तो आप लोग खाना बना देना और थोड़ा बहुत सफाई का भी देख लेना। अरे लेकिन बहू, ऐसे अचानक से तुम क्यों जा रही हो? हाँ भाभी, बबीता आंटी संभाल लेगी ना सब कुछ। अब हम यहाँ पर कितने दिनों बाद आए हैं, वो भी आपसे मिलने के लिए, तो फिर हमारे साथ भी थोड़ा वक्त बिताओ ना। हाँ पाखी बहू। अरे नहीं नहीं, I am really sorry, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकती। मेरी बहुत इच्छा है आपके साथ वक्त बिताने की, लेकिन अब मैं भी क्या करूं? आपको भी पहले बताकर आना चाहिए था ना, तो मैं कुछ ना कुछ मैनेज तो पक्का कर लेती, लेकिन अभी कुछ भी नहीं हो सकता, इसीलिए मुझे जाना ही पड़ेगा। इतना कहकर पाखी वहां से चली जाती है और बाद में जब शौर्य किसी और से पता लगाता है तो उसे खबर मिलती है कि कैफे का कोई काम नहीं चल रहा और बस पाखी ने बहाना दिया है ताकि घर का सारा काम मनोरमा और शगुन पर आ जाए। अब ऐसे ही अगले तीन दिनों तक पाखी घर पर रुकने का नाम ही नहीं लेती और पाखी के इस बर्ताव के कारण मनोरमा और अरविंद उससे नाराज हो जाते हैं और वो अपने घर जाने का फैसला लेते हैं। क्या? लेकिन क्या हुआ माँ? आप लोग तो यहाँ पर रुकने वाले थे ना, तो फिर इतनी जल्दी क्यों जा रहे हो? माफ करना बेटा, लेकिन यहाँ पर हमारा दिल नहीं लग रहा और घर पर भी बहुत सारे काम पड़े हैं, इसीलिए हमें जाना होगा। हाँ बेटा, तू चिंता मत कर, हम जल्दी वापस आएंगे। बाय भैया। फिर वो तीनों वहां से चले जाते हैं। माँ को वहां पर कोई काम नहीं है। अरे उनके चेहरे से ही पता चल रहा था कि उन्हें कितना दुख हुआ है और ये सब उस पाखी के कारण ही हुआ है। आने दो उसे, आज तो उसे सुनाकर ही दिमाग शांत होगा मेरा। वैसे तो दिन भर घर पे पड़ी रहती है, लेकिन पिछले तीन दिनों से वो घर पर रुक ही नहीं रही और उसके इसी बर्ताव के कारण माँ और पापा नाराज हो गए हैं। पाखी, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। अरे वैसे तो तुम दिन भर घर पर ही पड़ी रहती हो, लेकिन जब से मेरे घर वाले आए तब से तुम्हें दिन के आठों पहर बस बाहर के ही काम दिखे।
मैं सब समझता हूँ पाखी, तुम्हें मेरे घर वालों की खातिरदारी करनी ही नहीं थी, इसीलिए तुमने ये सब जानबूझकर किया। तुम्हारा ना सच में दिमाग सड़ चुका है शौर्य। अरे मैं भला ऐसा क्यों करूंगी? और मुझे क्या वो टीवी सीरियल वाली नालायक बहू समझ के रखा है क्या तुमने? अरे जब तुम्हारे घर वाले ही बिना बताए आएंगे तो मैं एन मोमेंट पर क्या कर सकती हूँ? अगर वो लोग बताकर आते तो पहले ही मैं अपने बाकी के काम निपटा कर रख लेती। अरे चुप रहो तुम, अगर मैं तुम्हारी माँ के साथ इस कदर पेश आता तो तुम्हें कैसा लगता पाखी? रुको, उन्हें मैं अभी फोन करके बताता हूँ। खबरदार शौर्य, हम दोनों के बीच मेरी माँ को मत लाओ, वो वहां पर अकेली रहती है, उन्हें परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है। हम्म, तुमसे तो बात करना ही बेकार है। हाँ तो मत करो ना, किसने कहा है तुमसे? अपने मुंह पर टेप लगाकर घूमो या फिर मौन व्रत धारण कर लो, इडियट कहीं के। शौर्य और पाखी के बीच का तनाव कम होने की जगह और बढ़ता जाता है। फिर अगले दिन पाखी जब कैफे चली जाती है तभी पाखी बेटा, क्या हुआ है? तुम्हारा चेहरा इतना उतरा हुआ क्यों है? सब कुछ ठीक तो है ना? दामाद जी ने कुछ कहा क्या? अरे बिल्कुल भी नहीं माँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो बस रात में लेट सो गई थी ना, इसीलिए नींद पूरी ना होने के कारण मुझे थोड़ी सी थकावट महसूस हो रही है। अरे तो फिर घर जाकर सो जाओ ना, यहाँ का काम मैं देख लूंगी। नहीं माँ, मुझे आज कैफे के लिए नया सामान लाना है, नई कॉफ़ी मशीन भी लेनी है, वो सारे काम मैं आज ही निपटाऊंगी। अगर मैं काम में उलझी रहूंगी तो फुर्ती अपने आप से आ जाएगी। ठीक है बेटा, जैसा तुम्हें ठीक लगे। अब जब पाखी शौर्य को टिफिन देती है तो वो वैसे का वैसा ही घर लाता है। शौर्य अब ना तो पाखी से बात करता है और ना ही उसके हाथ का खाना खाता है। अच्छा, तो इसने बाहर से खाना ऑर्डर किया है, ठीक है, अगर इसे खाना नहीं खाना तो मत खाए, मुझे क्या, इसमें इतना एटीट्यूड है तो मैं तो एटीट्यूड की पूरी दुकान हूँ। मैं भी अब से कोई काम नहीं करूंगी, अपने काम वो खुद ही करे, तब समझ आएगा इसे। फिर एक दिन जब शौर्य अपने घर वालों से फोन पर बात कर रहा होता है तभी मनोरमा उसकी आवाज से पहचान जाती है कि कुछ तो हुआ है, जिसके बाद शौर्य अपनी माँ को सारी सच्चाई बताता है। हे भगवान, अरे तुम दोनों ऐसे लड़ा मत करो एक दूसरे के साथ। और शौर्य बेटा, तुझे तो समझना चाहिए ना, अभी बहू की बात भी तो सही ही है, बहू की बात भी कोई गलत नहीं है। अरे हम तो अचानक से आ गए थे, अब उसे घर के साथ साथ कैफे का भी काम देखना पड़ता है ना, तो उसमें उस बेचारी का क्या कसूर है? हाँ माँ, उस बात को मैं अच्छे से समझता हूँ, लेकिन फिर भी कैफे का काम दिन रात थोड़ी ना चलता है। अरे उसने तो घर का कोई काम भी नहीं किया, सारे काम तो आपने और शगुन ने ही कर लिए। उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था माँ, इसीलिए मैं उससे नाराज हूँ और अब तो मैं उससे बात भी नहीं करने वाला। अरे नहीं बेटा, ऐसा मत बोल। शादी के रिश्ते में मन मुटाव तो चलते ही रहता है। अगर तुम भी इतने छोटे झगड़ों को रबर की तरह खींचते रहोगे तो कैसे चलेगा बेटा? तभी वहां पर पाखी आती है और वो शौर्य को उसके घर वालों के साथ बात करते हुए सुन लेती है और वो गुस्से में आकर शौर्य के हाथ से फोन छीन लेती है और अपनी सास को खूब सुनाती है। वाह माँ जी, आप तो बहुत ही अच्छा काम कर रही हो, अपने ही बेटे के घर गृहस्थी में आग लगा रही हो, बहुत मजा आ रहा होगा ना आपको। क्या ये तो क्या बोल रही है बहू? पाखी, बिहेव योरसेल्फ। क्यों, मिर्ची लगी ना माँ जी? अरे सच ही तो कह रही हूँ मैं, आप लोगों के कारण ही मेरे और शौर्य के बीच इतने झगड़े हो रहे हैं। आप लोगों ने ही इसे मेरे खिलाफ भड़काया है। अरे आपकी जैसी माँ तो मैंने आज तक नहीं देखी। हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है बहू, तू ऐसे क्यों बोल रही है? पाखी मुझे फोन दो। शौर्य पाखी से वापस फोन छीनने लगता है और उसी छीना झपटी में फोन जमीन पर गिर जाता है। मेरी माँ से इस तरह बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पाखी? आज तो तुमने मेरी माँ को रुलाया है। अरे कुछ गलत नहीं कहा मैंने, तुम्हारे कारण ही मैं आज उनकी नजरों में बुरी बन गई हूँ। अपने परिवार से मेरी चुगली करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती क्या? मुझे तो तुमने मुंह दिखाने लायक भी नहीं छोड़ा। वो सब कुछ उन लोगों का ही किया धरा है, उन्होंने ही तुम्हें भड़काया है। अरे उन्हें तो बस एक सेवा करने वाली बहू चाहिए थी, इसीलिए वो हमारा रिश्ता तोड़ना चाहते हैं। इनफ पाखी, अगर तुमने मेरे परिवार के खिलाफ एक और शब्द भी कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और मेरी फैमिली के बारे में तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो? अगर उन्हें एक सेवा करने वाली बहू चाहिए थी तो ये रिश्ता कभी होता ही नहीं। छी पाखी, अरे कितनी घटिया सोच है तुम्हारी। अरे तुम तो धीरे धीरे अपने असली रंग दिखाते जा रही हो और मेरे मन से उतरती जा रही हो। ना जाने तुम कब समझोगी कि शादी केवल दो लोगों के बीच में नहीं होती, बल्कि दो परिवारों में होती है। फैमिली भी इम्पोर्टेंट होती है। शौर्य के इतना समझाने पर भी पाखी उसकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती, इसीलिए थक हार कर शौर्य अब बबीता के पास चला जाता है और वो उसे सारी सच्चाई बताता है। बाप रे, अरे ये सब क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच? ठीक है शौर्य, तुम फिक्र मत करो, मैं पाखी को अपनी तरफ से समझाने की पूरी कोशिश करूंगी। Thank you माँ जी। फिर जब बबीता पाखी को इस विषय पर समझाने जाती है तभी पाखी का गुस्सा सातवें आसमान पर चला जाता है और वो वापस घर आकर शौर्य को खूब सुनाती है। अरे क्या जरूरत थी तुम्हें मेरी माँ को टेंशन देने की? तुमसे मैंने पहले भी कहा था कि उन्हें परेशान मत करो। अरे अगर कुछ बोलना या सुनाना ही था तो तुम पहले मुझसे बात करते, सीधे मेरी माँ के पास जाने की क्या जरूरत थी तुम्हें? और तुम्हें तो पहले से पता है कि उन्हें हाई बीपी का इश्यू है। हाँ जानता हूँ, लेकिन मैं करता भी क्या? तुम्हारा दिमाग तो घुटनों में चला गया है ना। अरे तुम्हें मैंने हजार बार समझाया, लेकिन तुम्हें तो मेरी कोई बात समझ में ही नहीं आती। और मैंने कुछ गलत नहीं किया है। अरे तुम्हारी माँ को भी तो पता चलना चाहिए ना कि उनकी बेटी क्या गुल खिला रही है। बस करो शौर्य, बहुत बोल रहे हो तुम, और इस बार तुमने बहुत गलत किया है। तुम्हें मेरी माँ को इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए था। उन्हें इतना टेंशन देकर तुमने सही नहीं किया है। मैं आज बहुत हर्ट हुई हूँ, बहुत ज्यादा। अरे तुम क्या जरा पागल हो गई हो क्या? तुम्हें तो बस अपनी माँ ही दिखाई देती है, लेकिन मेरी फैमिली का क्या? तुमने तो मेरी माँ को रुलाया है और उस बात की तो तुम्हें कोई शर्म भी नहीं है। फिर पाखी रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है। फिर अगली सुबह जब शौर्य ऑफिस चला जाता है तभी उसे बबीता का कॉल आता है। हाँ माँ जी, बोलिए। अरे शौर्य बेटा, पाखी कहाँ पर है? हर सुबह दस बजे मुझे उसका कॉल आता है, लेकिन आज तो उसने फोन ही नहीं किया। क्या? एक एक मिनट, ये क्या? मुझे तो पाखी का वॉइस मैसेज आया है। फिर शौर्य पाखी का वॉइस मैसेज प्ले करता है। शौर्य, कल तुमने साबित कर दिया कि तुम्हें मुझसे इम्पोर्टेंट तुम्हारी फैमिली है, इसीलिए अब मैं इस दुनिया को छोड़कर जा रही हूँ। जाओ, अपने फैमिली के पास ही चले जाओ। तुमने तो मुझे कभी समझने की कोशिश भी नहीं की शौर्य। <laughs> क्या? फिर शौर्य वो वॉइस मैसेज बबीता को भेजता है, जिसके बाद बबीता और शौर्य दोनों घर पर पहुंचते हैं, जहां पर वो दोनों ये देखकर हैरान होते हैं कि पाखी ने स्लीपिंग पिल्स का ओवरडोज ले लिया है। फिर वो दोनों उसे फौरन अस्पताल लेकर जाते हैं। फिर अगले चार दिनों में पाखी ठीक हो जाती है। पाखी बहू, ये तूने क्या कर दिया? हाँ पाखी, और झगड़े किस पति पत्नी के जोड़े में नहीं होते, लेकिन उन झगड़ों को बैठकर सुलझाना चाहिए और उन्हें अगर सही समय पर नहीं सुलझाया तो रिश्ता काफी बुरी तरह उलझकर टूट जाता है और ये सब इंसान को भी तोड़कर रख देता है। और खबरदार बहू, जो तूने फिर से ऐसा कुछ करने के बारे में सोचा भी तो। देखो बहू, ये जीवन बहुत बड़ी then है ईश्वर की, और ऐसी छोटी बातों पर तुम इतने बड़े फैसले लोगी तो ये जीवन कैसे जी पाओगी, अपने रिश्तों को कैसे संभाल पाओगी? अब जाने दो पापा। पाखी ये लो, ये सूप पियो, इससे तुम्हें आराम मिलेगा। Thanks Shaurya, and I am sorry, मेरे कारण आप सबको बहुत परेशानी हुई। फिर उस हादसे के बाद से शौर्य पाखी का अच्छे से ख्याल रखता है और धीरे धीरे उन दोनों के बीच में सब कुछ ठीक होने लगता है। ऐसे ही एक महीना गुजर जाता है, जिसके बाद पाखी का जन्मदिन आता है। लेकिन उसी दिन शौर्य को घर आने में पाँच मिनट लेट हो जाता है। Happy birthday Pakhi, and I am sorry यार, मुझे थोड़ा लेट हो गया। वो एक्चुअली मुझे कल छुट्टी लेनी थी ना, तो कल का बचा हुआ पेंडिंग काम मुझे आज ही करना पड़ा। अरे ये क्या बात हुई शौर्य, जाओ तुम यहाँ से, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। अरे पर क्या हुआ पाखी, तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? हाँ तो क्या कहूँ मैं शौर्य, तुम पूरे पाँच मिनट लेट हो गए हो। टाइम देख रहे हो क्या? बारह बजकर पाँच मिनट हो रहे हैं। अरे मुझे लगा कि तुम शायद बारह बजे मुझे विश करोगे, मेरे लिए हार्ट शेप बलून्स और प्यारा सा केक लेकर आओगे और मुझे सरप्राइज दोगे, लेकिन नहीं, तुमने वैसा कुछ भी नहीं किया। आज तुमने मेरा दिल वापस दुखाया है शौर्य। ओफो पाखी, तुम भी ना जिद पर अड़ जाती हो, और ऐसा थोड़ी ना है कि मैं तुम्हारा जन्मदिन भूल गया। बस पाँच मिनट ही तो लेट हुआ है ना, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है? बड़ी बात है शौर्य, आज मेरा बर्थडे है और मुझे ये बिहेवियर बिल्कुल पसंद नहीं है। ओ गॉड पाखी, अच्छा बाबा ठीक है, I am sorry, अगली बार से ऐसा नहीं होगा। फिर अगले दिन, अरे पाखी, काम के सिलसिले में मुझे टाइम ही नहीं मिला कि मैं तुम्हारे बर्थडे के लिए कुछ प्लान कर सकूं, लेकिन तुम जो भी कहोगी वो मैं करने के लिए तैयार हूँ। कहो क्या चाहिए तुम्हें और कहाँ पर जाना चाहती हो तुम?
मुझे शट अप शौर्य, ये भी कोई पूछने वाली बात होती है क्या? और तुम काम में इतना बिजी कैसे हो सकते हो जो तुम्हें मेरे बर्थडे के लिए प्लान करने तक की फुर्सत नहीं है? अरे पाखी, दरअसल मैं मेरा हर बर्थडे परिवार के साथ ही मनाता हूँ और आज भी उन्होंने हमें घर पर बुलाया है। माँ तुम्हारा फेवरेट बटर चिकन बनाने वाली है और शगुन भी अपने हाथों से तुम्हारे लिए ब्लूबेरी केक बनाने वाली है। इसीलिए मैंने सोचा कि हम दोनों बाहर जाने से अच्छा परिवार के साथ ही सेलिब्रेशन करें। तुम देखना, तुम्हें भी बहुत मजा आएगा, चार चांद लग जाएंगे तुम्हारे बर्थडे में। अरे यार शौर्य, तुम भी ना सच में पागल हो। अरे आज मेरा बर्थडे है, बर्थडे के दिन पार्टीज करते हैं, बाहर घूमने जाते हैं, यो बड़े बुजुर्ग की तरह घर पर बैठकर खाना नहीं खाते। और मुझे नहीं जाना तुम्हारे घर पर, हम दोनों यहीं पर सेलिब्रेट करेंगे। पाखी की ये बातें सुनकर शौर्य को बहुत गुस्सा आता है और वो घर वालों को कुछ भी बनाने से मना कर देता है। फिर एक दिन, अरे क्या बात है शौर्य, इतनी सारी पैकिंग किस खुशी में? हम कहीं ट्रिप पर जा रहे हैं क्या? वाह, बड़ा मजा आएगा, मैं भी अपनी पैकिंग कर लेती हूँ। अरे नहीं पाखी, हम किसी ट्रिप पर नहीं जा रहे हैं। एक हफ्ते बाद शगुन की सगाई है ना, इसीलिए हम दोनों घर जा रहे हैं। अब तुम और मैं शगुन के भैया भाभी है, तो सारी तैयारियां तो हमें ही करनी होगी ना। क्या? अरे पर सगाई एक हफ्ते बाद है ना, तो हम एक हफ्ते पहले जाकर वहां पर अंडे देने वाले हैं क्या? नहीं बाबा, मैं नहीं आने वाली, मैं तो सीधे सगाई के दिन ही आऊंगी और एक दिन रुककर फिर लौट आऊंगी। और वैसे भी इस हफ्ते कैफे में एक बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज करनी है और भी ढेरों काम है मुझे। हम्म, अरे इतनी बुजदिल कैसे हो सकती हो तुम? अभी दो मिनट पहले ही ट्रिप बोलकर कितनी खुश हो गई थी तुम, पैकिंग करने का मन भी बना लिया था, और जब मैंने कहा कि मेरे घर पर जाना है तब तुम्हारी शक्ल पर बारह बज गए। अरे सच्चाई तो यही है कि तुम्हें मेरी फैमिली की कुछ भी नहीं पड़ी। अरे यार शौर्य, बस करो अब, जब देखो तो फैमिली फैमिली फैमिली। अरे जाओ, जाकर अपने फैमिली के पास ही रहो, तुम्हें तो बस अपनी फैमिली ही दिखती है, मुझे अब तुम्हारे साथ रहना ही नहीं है। I am done with it. ठीक है फिर, अगर तुम्हें मेरी फैमिली की कोई परवाह ही नहीं है तो मुझे भी तुमसे कोई बात नहीं करनी। और तुम मेरे फैमिली के बारे में क्या बोल रही हो? तुम्हें तो बस अपनी माँ और अपने कैफे की ही पड़ी होती है। साफ साफ दिखाई देता है पाखी, मैं तुम्हारी माँ को अपनी माँ की तरह प्यार करता हूँ, लेकिन शादी के इतने महीनों बाद भी आज तक तुमने मेरी फैमिली वालों को अपनाया ही नहीं, और अगर तुम्हें मेरे साथ यहाँ पर नहीं रहना है तो मत रहो, क्योंकि शायद मुझे भी यही सही लगता है। हम दोनों को अलग होना ही चाहिए, वही सही रहेगा और तभी मुझे शांति मिलेगी। हाँ शौर्य, तुमने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि मुझे भी शांति तभी मिलेगी। ठीक है फिर, तुम्हें जहाँ जाना है जाओ, मैं भी जा रहा हूँ और अब मैं तुमसे तलाक ही लूंगा। बस बहुत हो गया अब। अरे तुमसे और मैं क्या ही उम्मीद रख सकती हूँ, मैं भी इस रिश्ते को नहीं रखना चाहती, मुझे भी तुमसे तलाक चाहिए। फिर पाखी अपना सामान लेकर वहां से निकलने लगती है। देखा, इतना होने के बाद भी तुम्हें मेरी कोई अहमियत नहीं है। अरे तुम तो मुझे रोक भी नहीं रहे। देखो पाखी, ये तुम्हारा रोज का ड्रामा है, लेकिन मेरी बहन की सगाई रोज रोज नहीं होने वाली, इसीलिए अब मैं तुम्हारी ये नौटंकी सहन नहीं कर सकता। शौर्य की बातें सुनकर पाखी उसे छोड़कर चली जाती है। शौर्य शगुन की एंगेजमेंट होने तक इंतजार करता है और उसके बाद अपने घर वालों को डिवोर्स के फैसले के बारे में बताता है। क्या डिवोर्स? अरे लेकिन तुम दोनों डिवोर्स लेने का फैसला कैसे ले सकते हो? ऐसा मत कर बेटा। हाँ बेटा, अभी कुछ महीनों पहले ही तुम दोनों की शादी हुई है और अचानक से ये फैसला। अरे तुम दोनों तो मांगलिक ही हो, तो फिर तुम दोनों में इतने झगड़े क्यों हो रहे हैं? दोनों के घर वाले काफी ज्यादा चिंतित होते हैं और इसीलिए सब एक साथ मिलकर बात करते हैं। देखो माँ पापा, हमारे बीच बढ़ते झगड़ों के कारण मैंने और पाखी ने एक दूसरे से डिवोर्स लेने का फैसला लिया है, तो आप प्लीज हमें समझाइए मत। हाँ, शौर्य बिल्कुल सही कह रहा है, हम दोनों के बीच में बिल्कुल भी नहीं जमती और ये तो मुझे कभी समझ कर भी नहीं लेता। ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं इसे हर बार समझ कर लेता हूँ, लेकिन इसके कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशंस रहते हैं। अगर हम दोनों में कुछ भी होता है तो ये सारा इल्ज़ाम मेरी फैमिली पर ही डालती है, लेकिन इसे खुद को कैसे बर्ताव करना है ये तो इसे पता ही नहीं। शांत रहो बेटा। और पाखी बहू, शौर्य की बात भी कोई गलत नहीं है। अरे हम जब तुम्हारे घर पर आए थे तब तुम घर पर क्यों नहीं रुकी? पापा जी, तभी मैं अपने कामों में व्यस्त थी और मैं ये सच बोल रही हूँ। अगर मुझे पहले से पता होता कि आप तीनों आ रहे हो तो मैं अपने सारे काम पहले ही निपटा लेती।
देखो बच्चों, जहाँ तक मैंने और मनोरमा जी ने सोचा है, तुम दोनों को बैठकर बात करनी चाहिए। अगर तुम दोनों को डिवोर्स लेना ही है तो उसके बाद भी तुम्हें छह महीने का पीरियड मिलता है, ताकि तुम अपने रिश्ते को सुधारो। और इससे अच्छा तो यही होगा कि तुम दोनों अभी एक साथ रहो और अपने रिश्ते को एक और मौका दे दो। हमारी बात तो तुम लोग सुनते नहीं, तो फिर किसी मैरिज काउंसलर के पास क्यों नहीं जाते? क्या? हाँ बच्चों, देखो, तुम दोनों को अपना रिश्ता तोड़ना है तो तोड़ो, लेकिन एक आखिरी मौका देकर देख लो ना, क्या पता बिखरी हुई चीजें फिर से ठीक हो जाए। हाँ बच्चों, ये सारा फैसला अब तुम दोनों पर है। हमारी तरफ से तुम दोनों पर कोई जबरदस्ती नहीं है। पाखी और शौर्य इस बात पर विचार करते हैं और अपनी आपसी सहमति से वो दोनों अपने रिश्ते को एक और मौका देने के लिए राजी हो जाते हैं। ठीक है, अगर आप लोग इतना कह रहे हो तो हम दोनों ये करने के लिए तैयार हैं। हाँ माँ, वैसे भी डिवोर्स के लिए छह महीने तक साथ रहना ही होगा और उससे अच्छा यही सही। चीजें वर्कआउट कर गई तो वेल एंड गुड, वरना डिवोर्स तो हम ले ही लेंगे। बहुत खूब बच्चों, तुम दोनों ने बिल्कुल सही फैसला लिया है। भगवान जी जरूर तुम दोनों को सद्बुद्धि देंगे और सब कुछ फिर से ठीक कर देंगे। अब शौर्य और पाखी दोनों मैरिज काउंसलिंग यानी कपल थेरेपी के लिए तैयार हो जाते हैं और अपने पहले सेशन के लिए जाने से पहले, पाखी, मुझे तुमसे कुछ कहना है। हाँ कहो ना शौर्य। देखो पाखी, अब हम अपने रिश्ते के अंतिम पड़ाव पर जा रहे हैं। अगर ये काम कर गया तो शायद ये अंतिम पड़ाव एक नई शुरुआत बन सकती है। हाँ शौर्य, लेकिन अगर ये काम नहीं कर गया तो हमें डिवोर्स लेना होगा। लेकिन डिवोर्स के बाद भी हम अच्छे दोस्त बन के रहेंगे, क्योंकि हमारे शादी में चाहे जो भी हुआ हो, लेकिन तुम एक बहुत अच्छे इंसान हो। Thanks शौर्य, और तुमने बिल्कुल सही कहा, डिवोर्स के बाद भी हम अच्छे दोस्त बनकर रहेंगे। फिर वो दोनों काउंसलर गायत्री के पास जाते हैं और उसे अपने रिश्ते की सारी प्रॉब्लम्स बताते हैं। मैंने तुम दोनों के रिलेशनशिप को जितना स्टडी किया है, उससे मुझे यह पता चल रहा है कि पाखी काफ़ी हद तक अपनी फेरी टेल लाइफ में ही रहती है और इसके कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशंस है। वही शौर्य एक फैमिली मैन है, ये रियलिटी में जीता है और एक बहुत मैच्योर पर्सन है। हाँ गायत्री जी, आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन शौर्य, तुम्हें ये बात भी समझनी होगी कि पाखी बचपन से ही अपनी माँ के साथ अकेली रहते आई है। इसने इतने रिश्ते नहीं देखे हैं जितने तुमने देखे हैं, इसीलिए इसे फैमिली से इतनी अटैचमेंट नहीं है। और पाखी, शौर्य बचपन से अपनी फैमिली में पला बड़ा है, इसीलिए इसे फैमिली की वैल्यूज पता है और इसीलिए तुम दोनों को एक दूसरे की फीलिंग्स को समझना होगा, उन्हें स्वीकारना होगा। गायत्री जी, मैं इसे हर बार समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ये तो मेरी फैमिली के साथ बात भी नहीं करती। अरे नहीं गायत्री जी, ये झूठ बोल रहा है, इसे मुझसे कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशंस है। देखो, शादी के बाद दोनों को भी एक दूसरे को समझ कर लेना होता है, लेकिन यहाँ पर तुम दोनों भी एक दूसरे को समझना ही नहीं चाहते और इसीलिए तुम दोनों को एक साथ बैठकर अच्छे से बात करनी होगी और तभी तुम दोनों एक दूसरे के मन में आखिर क्या चल रहा है ये बात अच्छे से समझ पाओगे। You are right Gayatri ji. और पाखी, तुम्हें असलियत समझनी होगी। ये सब सिर्फ टीवी शोज और फिल्मों में होता है, जहाँ पर दो लोग एक दूसरे के मन की बात समझ कर लेते हैं, लेकिन असलियत में ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक दूसरे का स्वभाव जानने के लिए एक दूसरे के मन को, उनकी बातों को, छोटी-छोटी चीज़ों को समझने के लिए उतने दिन देने पड़ते हैं, तब जाकर सब कुछ सही हो जाता है। ठीक है गायत्री जी, मैं आपकी बात पर ध्यान दूंगी और अपनी लाइफ में ज़रूर अप्लाई करूंगी। That's the spirit पाखी। वैसे तुम दोनों का प्रॉब्लम कोई ऐसा प्रॉब्लम भी नहीं है जो सॉल्व नहीं हो पाएगा। मैं तुम्हें कुछ टास्क दूंगी जिन्हें करके तुम दोनों के बीच में जो कुछ भी है वो ठीक होने में मदद होगी, लेकिन वो सारे टास्क तुम्हें पूरे मन से करने होंगे। ठीक है गायत्री जी, जैसा आपको हो। यस गायत्री जी, मैं भी तैयार हूँ। तभी गायत्री उन दोनों को बुक और पेन देती है। ये लो, अब तुम दोनों इस पर ग्रेटिट्यूड लिखो। ग्रेटिट्यूड यानी तुम अपनी मैरिड लाइफ में किन किन चीज़ों के लिए ग्रेटफुल हो। एक प्रकार से यूनिवर्स और भगवान से आभार जताओ। इसे करने से तुम दोनों निगेटिविटी को छोड़कर पॉजिटिविटी की ओर बढ़ोगे। लाइफ में हम बस निगेटिव चीज़ों को ही देखते हैं और पॉजिटिव चीज़ों को भूल जाते हैं, इसीलिए ये करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है गायत्री जी। फिर वो दोनों उस डायरी में लिखने लगते हैं और गायत्री के पूछने पर उसे बताते हैं मैं एक अच्छी फैमिली, अच्छी मदर इन लॉ के लिए, अच्छी वाइफ not sure, लेकिन ऑब्वियसली पाखी जैसी अच्छी दोस्त के लिए, और जो रिस्पेक्ट हम दोनों दोस्त होने के नाते शेयर करते हैं उसके लिए बहुत ग्रेटफुल हूँ। और मैं एक अच्छी ज़िंदगी, अच्छी फैमिली, समझने वाला ना सही लेकिन एक अच्छा केयरिंग पति जिसके पास ग्रेट कुकिंग स्किल है, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जैसे मुसीबत भरे समय में ये मेरे साथ खड़ा रहा, उसके लिए मैं ग्रेटफुल हूँ। ग्रेट, बहुत खूब। ये ग्रेटिट्यूड लिखकर मुझे काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। एग्जैक्टली, हम कितने बुद्धू थे जो बस एक दूसरे की खामियां ही ढूंढते रहते थे, लेकिन अच्छाइयाँ देखकर समझ आ रहा है कि हमने क्या कुछ मिस कर दिया है। हाँ पाखी, इसीलिए ग्रेटिट्यूड जताना बहुत इम्पोर्टेंट है। ये लो, ये एक योगा ट्रेनर का नंबर है। वो हर सुबह कपल्स को योगा सिखाते हैं। मैरिड लाइफ में मेंटल पीस यानी मानसिक शांति के लिए योगा बहुत लाभदायक है। इसीलिए तुम दोनों को साथ में अब से योगा करना होगा, और ना सिर्फ योगा बल्कि बाकी वर्कआउट एक्टिविटीज जैसे कि डांस, रनिंग, बैडमिंटन खेलना या फिर जो भी एक्टिविटी तुम्हें पसंद हो वो सब करना होगा। ओ वाह, मुझे तो डांस करना बहुत पसंद है और मुझे बैडमिंटन खेलना। ये हुई ना बात। देखो, जब तुम दोनों एक दूसरे की हॉबीज भी एक साथ मिलकर करोगे तभी तुम दोनों को बहुत रिलीफ मिलेगा और बहुत खुशी होगी। फिर पाखी और शौर्य उस योगा क्लास को ज्वाइन कर लेते हैं और हर रोज साथ में योगा और वर्कआउट करने लगते हैं और साथ ही एक दूसरे के पसंदीदा एक्टिविटीज जैसे कि बैडमिंटन खेलना और डांस करना ये भी करते हैं। <laughs> वाह यार शौर्य, डांस करके तो कितना मजा आ रहा है। हाँ पाखी, मुझे भी डांस करके बहुत मजा आया। अब से हम ये एक्टिविटीज रोज करेंगे। हाँ शौर्य, पक्का करेंगे। फिर अगले सेशन में गायत्री के पास जाकर वो दोनों उसे सारी बातें बताते हैं। सीरियसली गायत्री जी, हम दोनों ने बहुत एंजॉय किया। काश हम ये एक्टिविटीज पहले कर लेते। सच में यही होता है गाइस, शादी होने के बाद में हम सब अपनी लाइफ में बहुत जिम्मेदार और सीरियस हो जाते हैं और उन सब में हम हमारे अंदर के बचपने को मार देते हैं। बल्कि असलियत तो ये है कि हमारे अंदर का बचपना ही हमें जिंदा रखता है और लाइफ में ये सब छोटी मोटी एक्टिविटीज़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम वर्कआउट और ये एक्टिविटीज़ करते हैं तब हमें बहुत रिलीफ मिलता है और उसी से हमें शांति का अनुभव होता है। आपने बिल्कुल सही कहा गायत्री जी। शादी होने के बाद में हम दोनों तो बस अपने काम में ही बिजी हो गए थे। मैं अपने ऑफिस में और ये अपने कैफे में, और इन सब के चक्कर में हमारी शादी तो बोरिंग ही हो गई और दिन ब दिन झगड़े बढ़ने लगे। एग्जैक्टली, इसीलिए ये सारे फन एक्टिविटीज करते रहनी चाहिए। अब रात में जब शौर्य ऑफिस से वापस आएगा तब तुम दोनों खाना खाकर रात में वॉकिंग भी किया करो और वॉकिंग के साथ साथ टॉकिंग यानी एक दूसरे के दिन के बारे में भी पूछ लिया करो और बताया करो। इससे तुम दोनों के रिश्ते में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग यानी एक दूसरे के प्रति समझदारी और बढ़ेगी। फिर गायत्री की बात मानकर अब दोनों रात में वॉकिंग करने चले जाते हैं और एक दूसरे के साथ बात भी करते हैं। कैसा रहा तुम्हारा दिन शौर्य? अच्छा था पाखी। आज मैंने ऑफिस की कैंटीन में डोसा खाया, लेकिन वो बहुत बेस्वाद था। फिर मुझे तुम्हारी याद आई। तुम्हारे हाथ के बने डोसे की बात ही अलग होती है। <laughs> Thanks शौर्य। तुम बताओ, तुम्हारा दिन कैसा था? काफ़ी अच्छा था। आज कैफे में भी बहुत ज़्यादा कस्टमर्स थे और तो और आज हमारे घर की सफाई भी कर दी मैंने। ये सब करके मुझे बहुत रिलीफ मिल रहा है। हाँ पाखी, बाय the way, माँ और पापा तुम्हारे बारे में और हमारे सेशन के बारे में पूछ रहे थे। हाँ शौर्य, मेरी माँ भी पूछ रही थी। हमारे पेरेंट्स को हमारी शादी से बहुत सारी उम्मीदें हैं पाखी। हाँ शौर्य, लेकिन अब तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि आखिर क्या होगा। पर मैं इस लम्हे को एंजॉय कर रही हूँ और बहुत खुश हूँ। हाँ पाखी, मुझे भी तुमसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी महसूस हो रही है। फिर अगले दिन जब वो दोनों काउंसलर के पास जाते हैं तभी वो ये सारी बातें गायत्री को बताती है। चलो सुनकर अच्छा लगा कि तुम दोनों ने एक दूसरे से बात की और तुम दोनों को बहुत खुशी महसूस हो रही है। हाँ गायत्री जी, अरे आज तक हम दोनों ने ऐसी बात पहले एक दूसरे से कभी नहीं की थी। करते भी कैसे? तुम दोनों को बस बिना बात किए एक दूसरे से ढेरों एक्सपेक्टेशंस थी और जो शौर्य कर रहा था उसमें भी तुम अपनी ही मनमानी कर रही थी। और पाखी, फैमिली भी एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट होता है शादी में। और तुम्हारी अगली एक्टिविटी यही रहेगी कि तुम दोनों को एक दूसरे के फैमिली से बात करनी होगी। इससे तुम दोनों को एक दूसरे की फैमिली को समझने में भी आसानी होगी और ऐसे ही प्यार बढ़ता है। लेकिन अब इतना सब कुछ हो गया है और ऐसे में माँ जी से बात कैसे करूंगी? ऐसा कुछ नहीं होता पाखी, क्योंकि सबको सब कुछ पता है। अरे बस हालचाल ही पूछ लो, उसमें क्या होता है। ठीक है गायत्री जी। फिर पाखी अगले ही दिन शौर्य की माँ को फोन लगाती है। माँ जी, मुझे और शौर्य को यह टास्क मिला है कि हमें एक दूसरे की फैमिली से बात करनी है, इसीलिए मैंने आपको फोन किया। कैसी हो आप? घर में सब कुछ ठीक है ना? हाँ बहू, सब कुशल मंगल है। और मुझे ये सुनकर बहुत अच्छा लगा कि तुम दोनों उस काउंसलर की बात मान रहे हो। और पाखी बहू, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, वो तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता है। बस थोड़ी जगहों पर तुम गलत हो गई थी बेटा, इसीलिए वो थोड़ा गुस्सा हो गया। लेकिन तुम भी उसे एक मौका देकर देखो, वो दिल का बहुत अच्छा लड़का है। और मैं ये भी जानती हूँ कि तुम भी दिल की बहुत अच्छी हो और एक दिन तुम अच्छी बहू और अच्छी बीवी जरूर बनोगी। मनोरमा की बातें सुनकर पाखी अब भावुक हो जाती है। और शाम में जब शौर्य घर आता है तभी, मुझे माफ कर दो शौर्य, क्योंकि मैं अब समझ चुकी हूँ कि फैमिली कितनी इम्पोर्टेंट है। आज जब मैंने माँ जी से बात की तब मुझे ऐसा लगा कि मैं अपनी माँ से ही बात कर रही हूँ और तुम सही थे, मैंने तुम्हारी फैमिली को कभी अपना माना ही नहीं, इसीलिए ये सब हुआ। लेकिन अब अब मैं वो सब नहीं करूँगी जो मैंने पहले किया है। आज मुझे पता चल गया है कि मैं कितनी गलत थी और आज मुझे ये लगता है कि ये शादी हम निभा सकते हैं, क्योंकि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती शौर्य। सारी गलती मेरी ही थी, तुम तो बस उसमें पीसते रहे। पाखी। फिर दोनों एक दूसरे के गले लगते हैं और घर वालों के पास जाने का तय करते हैं। मेरा जी तो बहुत घबरा रहा है। बहू ने कहा कि हम आ रहे हैं, हमने कुछ फैसला लिया है। उनकी आवाज से तो लग रहा था कि वो दोनों अब डिवोर्स लेने वाले हैं। ओफो माँ, शुभ शुभ बोलिए ना। हाँ मनोरमा जी। तभी वो दोनों वहां पर आते हैं और घर वालों को बताते हैं कि वो दोनों अब शादी को निभाना चाहते हैं। उनकी बातें सुनकर सबकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता। क्या अरे वाह बेटा, ये तो बड़ी खुशी की बात है। आखिरकार वही हुआ जो होना चाहिए। भैया भाभी, मैं आप दोनों के लिए बहुत खुश हूँ। Thank you.
Thank you.
और अब से हम दोनों अपने रिश्ते को ठीक करने की पूरी कोशिश करेंगे और जो भी बची कुची प्रॉब्लम्स है उसे भी एक साथ मिलकर ही ठीक करेंगे। और इस तरह अंत में पाखी और शौर्य दोनों एक हो जाते हैं और अपनी शादी को निभाकर खुशी से अपनी बाकी की जिंदगी जीते हैं।